इसलिए यहां विदूर जी सावधान करते हैं कि देखो जब जीवन के अंदर ऐसे प्रलोभन आवें तो अपने मन को तयार कर लेना क्योंकि इनसान की परिक्षा और इनसान जीवन में क्या अनुभाव लेके सीखा है उसकी परिक्षा ही तब होती है जब जीवन में ऐसी कोई कमजोर ख्षन आती है सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है तो पता नहीं चलता कि जो पड़े हैं जो सीखे हैं जो जीवन का एक्सपिरियंस लिया है उसका अमल कैसे करना लेकिन जब जीवन में ऐसी कमजोर ख्षन आती है न किसी ने बहुत संदर कहा है कि यदि व्यक्ति के व्यवार को देखना होना यदि व्यक्ति का मूल व्यवार कैसा है देखना होना तो उसे बहुत सनमान देना और बहुत सनमान दोगे या उचे पत पे बैठाओगे तो पता चल जाएगा जब तक नीचे था अपनी तरह था और जैसे बड़ी सक्ता मिल पड़ा पद मिल गया और मूल रंग दिखाना चालू किया जब यदि व्यक्ती कैसा है उसका व्यवहार कैसा है ये देखना है तो उसे बहुत सन्मान दो कहा कि उसकी आदतें कैसी हैं ये देखना है तो उसे स्वतंत्र तागो घर में सब के बीच में बैठा है तो कैसा भी होगा लेकिन कंट्रोल में रहेगा और जैसे ही अकेला भेजा और उसकी मूल आदतें बाहर प्रग्टे भी ना रहेंगी नहीं आदत देखनी है स्वतंत्रता दो उस व्यक्टी की नियत देखनी है तो उससे थोड़ा कर्ज दो लोन दो उसकी नियत कैसी है ये देखना है तो उसे कर्ज दो और यदि व्यक्ती के गुण देखने है तो उसका संग करो थोड़े दिन लोगे बता चल जाएगा कि बाहर कुछ है और अंदर कुछ है और इसलिए यहाँ पे परखने का प्रकार भी बताया कोई आके कैसी भी बड़ी बड़ी बाते क्यों न करे पर विदूर जी कहते हैं कि जीवन के अंदर जो चल करके जो कपट करके यदि कुछ पा भी लिया तो कपट करके पाई हुई वस्तू किसी का दिल दुखा के पाई हुई वस्तू या कहीं से लूट के लाई हुई वस्त वस्तु कभी भी इनसान को सुक नहीं दे सकती, करता वो है, लेकिन भुगतना उसकी संत्ति को पढ़ता है, आने वाली पीडियां भोगती रहती है, ये ऐसी वस्तु है, इसलिए जीवन में मैं हमेशा कहता हूँ, ये दो वस्तु से हमेशा डर के रो, एक तो किसी के हक की वस् सेकेंड में ले जाती है, पता भी नहीं चलता, और इसलिए यहां सावधान कर रहे हैं विदुर जी दुतराष्ट को, कि जो पांडव की संपत्ति तुम छल से चिन लेना चाहते हो, उसका मोह हटाओ, क्योंकि छल से मिला हुआ, तुम्हे यदि बहुत सुख दे देगा, ऐ ऐसा मान रहे हो, तो यह तुम्हारा ब्रह्म है,